हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आपका स्वागत है MINESH DEVI KI RASOI में। तो मैंने दो कटोरी चावल लिए हैं, ये घर के ही कुटे हुए चावल हैं। तो इन्हें हम पानी से साफ करके धो लेंगे। इसे अच्छे से साफ करके धो लेना है। तो देखिए चावल हमारे धो चुके हैं। तो हम एक लीटर दूध लिया है। दूध कच्चा हो या उबला हुआ हो, कैसा भी हो, उसी हम डाल देंगे। तो देखिए एक घंटा के रेस्ट के लिए हम रख देंगे। तो देखिए एक घंटा हो चुका है। तो अब हम देखते हैं कि चावल हमारे किस तरीके के हो चुके हैं। तो देखिए चावल बिल्कुल भून चुके हैं। तो अब हम इनको हटा देंगे और चलते हैं दूसरे प्रोसेस पर। तो मैंने दो चम्मच जीरा लिया है और पिसी हुई हल्दी ली है दो चम्मच, और दो चम्मच लेना है हमें अजवाइन, और इसको पानी से हम पीस लेंगे। और पचास ग्राम लिया है मैंने गोंद, और एक कटोरी चीनी, एक कटोरी घी, वज़न के हिसाब से ढाई सौ ग्राम। और मैंने ये मेवा लिए काजू, बादाम, गरी, इनको हम काट कर रख लेंगे। और एक सौंठ का टुकड़ा लिया है। तो देखिए अब हम घी को गरम कर लेंगे और इसी में हम सेक लेंगे गोंद को। तो गोंद हम इस तरीके से सेकेंगे कि ज़्यादा जलने ना पाए और काला भी ना पड़े। तो देखिए गोंद हमारा सिक चुका है, इसको हम निकाल लेंगे। एक थाली में इसे निकाल लेंगे और अब हम इसी में इसे सेंक लेंगे। ये सारी चीज़ को थोड़ी देर भुन भून करके जैसे लाल सी हो जाए उसी के बाद हम निकालेंगे। तो देखिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करके देखें। तो देखिए ये भुन चुके हैं, तो मैं अब थाली में निकाल लूँगी और इसी में वो हल्दी, अजवाइन और जीरा और सौंठ इसको पीस लिया है। तो अब मैं इसी घी में इसे भूनूँगी थोड़ी देर। तो देखिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे और थोड़ी देर भुनने देंगे। घी ऊपर आ जाए इसके बाद तो देखिए घी आ चुका है निकल कर। तो अब हम इसी में डाल देंगे दूध और चावल। तो दूध चावल को तभी डालना है जब हमारी हल्दी अच्छे से भुन जाए, नहीं तो अगर कच्ची हल्दी रह गई तो बिल्कुल स्वाद इसका ख़राब बन जाएगा, स्वादिष्ट नहीं बनेगी। इसीलिए हमें अच्छे से भून लेना है और तभी हम डालेंगे। तो देखिए मैंने जब तक घी ऊपर आया तभी डाली है और इसे थोड़ी देर हम चलाएंगे और इसमें एक कटोरी चीनी डाल देंगे। आपके पास गुड़ है तो गुड़ भी डाल सकते हैं, अगर सर्दियों में बना रहे तो गुड़ डाल दें और अगर बूरा है तो उसे बूरा डाल सकते हैं। तो हम इसे थोड़ी देर ढककर रख देंगे। और अब गोंद को सेक लिया है तो इसे हम थोड़ा-थोड़ा कटोरी से फोड़ लेंगे और उसी में इसको डालेंगे, तभी हमारी रेसिपी तैयार होगी। तो देखिए इसे हम इसी तरीके से डालेंगे, जब खोल जाए थोड़ी तब। तो देखिए हमारी Haldi wali kheer या इसे राजभोग भी बोल सकते हैं। तो देखिए अब हम देखते हैं इसको बन चुकी या नहीं। तो देखिए तैयार है हमारी Haldi wali kheer.